Nushrratt Bharuccha ने सुनाया Israel Palestine युद्ध का आंखों देखा हाल। धमाकों के बीच बेसमेंट में छुपकर बचाई जान। Israel और फिलिस्तीन के बीच फिलहाल जंग छिड़ी हुई है। एक्ट्रेस Nushrratt Bharuccha युद्ध के इन हालातों के बीच Israel में फंस गई थी। आपको बता दें, actress Haifa international film festival में हिस्सा लेने के लिए Israel पहुंची थी, लेकिन इसी बीच Israel पर हमास ने हमले शुरू कर दिए, जिसके कारण Nushrratt Bharuccha को बचने के लिए होटल के बेसमेंट में शरण लेनी पड़ी। केवल इतना ही नहीं, नुसरत का भारत में अपनी टीम से भी संपर्क टूट गया था। हालांकि 8 अक्टूबर को भारतीय और Israel एम्बेसी की मदद से नुसरत कनेक्टिव फ्लाइट के जरिए सही सलामत भारत लौट आई। अब इसी बीच नुसरत ने अपना एक वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में नुसरत युद्ध की आंखों देखी स्थिति को बयां करती नजर आ रही है। वीडियो में Nushrratt Bharuccha कह रही हैं, मैं आप सभी की दुआएं और जिन भी लोगों ने मेरी सलामती की जानकारी के लिए मैसेज किए उनका शुक्रिया कहना चाहती हूँ। मैं घर आ गई हूँ, मैं ठीक हूँ। लेकिन दो दिन पहले जब मैं होटल के कमरे में जागी तो चारों तरफ बम धमाकों और सायरन की आवाज गूंज रही थी। हमें बेसमेंट में और शेल्टर एरिया में ले जाया गया। मैं पहली ऐसी स्थिति में कभी नहीं रही हूँ, लेकिन आज मैं जब अपने घर में उठी हूँ, बिना किसी आवाज के सब कुछ सुरक्षित है, तो मुझे ये एहसास हो रहा है कि कितनी बड़ी बात है, हम कितने भाग्यशाली हैं कि हम इस देश में हैं, हम सुरक्षित हैं। मैं भारत सरकार, भारतीय दूतावास और Israel दूतावास का धन्यवाद कहती हूँ, जिन्होंने हमें गाइड किया और ये संभव बनाया कि हम सुरक्षित तरीके से अपने देश और अपने घर पहुंच जाएं। केवल इतना ही नहीं, नुसरत ने अपने पोस्ट में जंग में फंसे लोगों के लिए दुआ भी मांगी। उन्होंने कहा, जो लोग अभी भी जंग में फंसे हुए हैं उनके लिए मैं प्रार्थना करती हूँ, उम्मीद करती हूँ जल्द ही वहां पर सब कुछ शांत हो जाए। आपको बता दें, Nushrratt Bharuccha अपनी फिल्म अकेली की स्क्रीनिंग के लिए 3 अक्टूबर को Israel गई थी। वेल, आप क्या कहना चाहेंगे इस खबर को लेकर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड यस, बॉलीवुड से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिएगा।